नमस्कार स्वागत आप सभीक इंडिया फर्स्ट के खास प्रोग्राम डिबेट फर्स्ट में समय भारत और पाकिस्तान के बीच तनाव सबसे चरम पर है और दौनों सेना एक दूसरे के आमने सामने खड़ी हुई है हमारी तरफ से शुरुआत एर फोर्स ने की थी पुलवामा हमले के बाद और पाकिस्तान को मूँ तोड जवाब दिया था उनके आतंक की ठीकानों पर जबरदस्त बंबारी की थी हलाकि अब सिच्वेशन थोड़ी सी आपर और एकस्केलेट हो रही है और हमारा एक जो जाबास जो पाइलेट है वो पाकिस्तान की गिरफ्त में आ चुका है उसके कुछ वीडियो जो है वो सोशल मीडिया पर वाइरल हो चुके हैं लेकिन भारतिये विदेश मंतराल ने कहा है कि हमारा अभी तक जो पाइलेट है वो लापता है उसकी खोज भी जारी है इन्हीं सब के बीच भारत और पाकिस्तान की जो दिशा है वो किस और आगे बढ़ रही है और क्या भारत इस समय युद्ध के लिए पूरी तरह से तयार है क्या इस बार होगा आर्या पार इस कमारें बहुत बहुत स्वागत अने शिर्वास्ताओजी और अश्यवास्त चाहुटर क हमारा एक पाइलेट जो है अगर हम कुछ वीडियो प्र यकीन करें तो पागिस्तान की गिरफ्त में हैं पागिस्तान ने वीडियो भी जारी किए हैं यह सुच्वेशन हमारे व पाइलेट को दिखा कर हमें मजबूर करेगा कि आप बातचीत करें देखिए अभी थोड़े देर पहले आपने देखा होगा कि टीवी पे विदेश मंत्रा ले और एर फोर्स के एक सेजनर आफसर एर दाइस मार्शल कपूर ने आके ब्रीफिंग करी थी और उन्होंने इस बा को केवल यह बताए कि हमारा एक पाइलेट लापता है तो जब तक सरकारी सूत्रों के इसाफ से हमको पता नहीं चल पाता है इस बात के लिए कहना बहुत मुश्किल है कि हमारा पाइलेट उनके पास में कैप्चर हो चुका है अगर इसको थोड़ा सा अगर अकॉर्डिंग अगर हम जब तक हम ऑफिशल जो है उसका वेट करें कितना यह हमारे लिए दिक्कत का विशह हो सकता है या फिर हम माने कि युद्ध है इसमें इस तरह की बात होती रहती है इसमें दिक्कत कुछ नहीं है जब भी यदि दो कंट्रीज के बीच में लड़ाई होती है जैसा हम हमारे पाकिस्तान के बीच में अभी ऐसा नहीं है क्योंकि हम तो वार में नहीं है और एविशन है एविशन में स्टैप की वार्दातें होती रहती है कभी कुछ टेक्निकल स्नेक आजाता है जहाज में तो जहाज क्रेश हो जाता है पालेट को एजएक्ट करना पड़ता है जब पालेट एजएक्ट करते हैं डिपेंडिंग ऑन दा विंड डिरेक्शन यदि लोसी के बिल्कुल पास में है तो विंड की वैसे उनके चेतर में भी जा सकते हैं तो ऐसा हो सकता है और यदि ऐसा हुआ है यदि हम यह जो वाइरल वीडियो चलना है यदि उनके बात करे करके जो इस तरह की जो सोशल मीडिया पर जो अजम्शन किये जा रहे हैं तो जिनेवा कन्वेंशन के तहट ये पाकिस्तान ये जुर्रत नहीं कर सकता कि भारती है जो हमारा जो पालेट है उसको किसी प्रकार का नुकसान पहुचा है और ऐसी सिती में बिल्कुल भी नहीं जब भारती सेना यहां पर एक एक जान का हिसाब करने को लिए पूरी तरह से त्यार बैठी हुई है मनी सक्षेना जी आपके पहले जब स्ट्राइक हुआ था तो मोदी जी के चपन इंच का जिक्र काफी हुआ तो पुरे देश में खुश्या मनाएगे तो निश्य तोर पर भारती होने कनाते हमें भी काफी खुशी हुई लेकिन अब आप इस किस दिशा में आप जाते हो दिख रहे हैं किस तरह से आतंक का सफाय होगा पागिस्तान को कैसे सबक सिखाये जाएगा देखिए आसुतों जी इस बात को तो हम इस पश्ट रूप से कहना चाते हैं अंतर वहीं पड़ोसी देश जो सीमा पार से निरंतर आतंकवादियों का सवरक्षक बना हुआ है इसके एक नहीं अनेक प्रमान बार बार निकल करके आये हैं उसके बाद भी उसने अपनी हरकते छोड़ी नहीं है उसी का परिणाम है आपने देखा होगा चौदा फरवरी की घट किसी से छुपी नहीं उसके बात का हालात इस हिंदोस्तान के अंदर बने उसकी प्रतिक्रिया हिंदोस्तान में इसपश्ट रूप से जैसा कि आपने देखा होगा मानी नरेंद मोधी जी पूरू में भी जब प्रधान मंतरी नहीं बने थे तब यह उन्होंने अपने प्रदान मंत्री नवास चरीफ ने हमारे प्रदान मंत्री मनमोन सिंग जी को एक देहाती औरत मतला अब सब्दों का प्रयोग करके अपमान किया लगाँ यह कैसे अपक्तर में इंद्रा गांधी जी ने जिस तरह से पूरे विश्रु समुदाय को भारत की ताकत का पाकिस्तान की दो टुकड़े कर दिये थे क्या आज वह इस्तिती आप देख रहे हैं और पर पाकिस्तान को एक बड़ा सबक सिखाने की स्थिती में हैं क्या आपकी पार्टी और क्या हमारे प्रदारमंत्री ये कदम उठाने के लिए तयार हैं बिल्कुल आशुतोज जी आप पूरे पूरे अब वर्तमान जो हला थे आप देखेंगे हमें हमारे नेत्रत पर तिल भर की कोई संकर नहीं है मानमी मोदी जी के नेत्रत तुम्हें आख से आख आंगों में आखे डाल करके आतंक वाद के खिलाब बात करने का जजबा हम दिखा रहा हैं उसी का परिड़ाम हैं कि यह गटना है आपके सामने हैं निश्य तोर पर बिलकुल अभी सई दिशा में बढ़ रहे हूं और कहीं ना कहीं हमारी जो साती है क्या बलिदान देने की जो सिर्फ जो जिम्मेदारी है हमारी आर्ण फोर्स की है क्या वो बलिदान क्या नागरिक होने के नात इस देश के क्या वो बलिदान हमें नहीं देना होगा इस बात को लेकर हमें जरूर यहां पर सोचने चाहिए लेकिन बहराल अले शिर्वास्ता जी इस पूरे जो आपने पिछले 14 फरवरी से लेकर अब तक का जो पूरा क्या कुछ मन में आपके सवाल उठ रहे हैं देखिए आश्यू जी सबसे बड़ी बात यह है कि कितने आतंकवादी मरे इनकी जानकारी अभी तक नहीं आई है लोग उस पर प्रिश्ण चिन्न लगा रहे हैं यह घटना जिस समय भारतिये विमानों ने वहां पर बंबारी कर कि उस समय साले तीन से पोने चार का समय था और सवा चार बज़े साले चार बज़े सी तताकतित मेडिया ग्रूप ने एकदम 200 से 300 आतंकवादियों को मार गिराया यह कहना चालू कर दिया था इसके बाद वह हो गया 200 से 300 और आज हो गया 325 अभी भाजापा के राश्टी प् संख्या देती तो वो वेलिवल होता उसको दुनिया मानती भारत का हर नागरिक मानता क्योंकि इन परिस्थितियों में मिलेटरी का एक एक मिलेटरी के प्रवक्ता का शब्द जो है बहुत काउंटेविल होता है मिलेटरी के तरफ से अभी तक कोई संख्या बताई नहीं साथ ओ पाकिस्तान के तरफ से किये गएंगे साथमा हमला हुआ है यह पुल्वामा बावजूत इसके यह हमला अंदर घुसके मानने की इस्टितिक चुनाओं के दो मेहने पहले बन रही है पहली चीव तो यह चुनाओं के आप कहनें कि पुलवामा को जो अटैक हुआ है त आप देखिए तल इनोंने खुशिया मनाई भारती जनता पाटी की बात कर रहा हुआ जगा जगा 56 इंच का सीना 56 इंच का सेना कोई नामी नहीं है हमें सेना के सामने उनको स्रूट करना चाहिए जोनोंने अपने दम खंपे वहां जाके मार के आया आतंग बादी केंडों को नियाय संगत नहीं है आपने देखा होगा देश के प्रधान मंत्री ने भारती जनता पालिटी के राश्टी अध्यक्ष दोनोंने सेना के संबान में जो कसी दे पड़े ये किसी से छुपे नहीं है तो ये कही न कही विरोधा वासी इस्तिती हो सकती है मैं मानिय स्रीवास् का इस्तमाल करेंगे चुनोती का वक्त है और इस समय प्रदेश को और देश्ट होना चाहिए लेकिन इस सवाल का जवाब में मैं यहां पर मैं साथ एरफोर्स के वरिष्ट अधिकारी मौजूद है प्रमुष रास्ता सर कितना फर्क पड़ता है एक स्ट्रॉंग लीडर्श में का इस परफोर्स हो या इंडियन अर्मी हो वो फाइनली हम लोग गवर्मेंट के अंडर में काम करते हैं और गौर्मेंट में लीडर्शिप की तो सक्त जरू था ही, एक सक्त लीडर का होना बहुत जरूरी है, जो सही समय पे सही और जल्दी डिसीजन ले, नो जैसा श्रीवास सहम ने अभी कहा वो तीन सो तीन सो पजास के, तो मैं आपको कुछ बेसिक चीजें बताना चाहूंगा, कि क यह सकी रिफल से कुछ कोई बी ओपरीशन कैसे शुरू होता है? क्यूं में ने बत्सक ऐसे अभी किन को एक स्क्तिकान करना चाहने दोन गान खोमारेंगे कश कीछ कि हम इतने सारे जाज भेजेंगे हम नहीं भेजेंगे तो हमने सोचा कि जब बहुत सारे आतंगवादी वहां पे उस जगह पे इखटे हों तब हम जाके वहां पे अटेक करें जिसले जिससे एक मास डिस्रेक्शन हो तो अब वह नंबरों पर मैं नहीं जाओंगा लेकिन जो है बहुत सारे आतंगवादी उस जगह पे इखटे हैं तब उनने भारती वायसनों को आदेश दिया होगा कि अब आप जाईए और यह आतंगवादी अड़ों पे अटेक करिए जिससे बहुत सारे आतंगवादी जो वहां पे आ गए हैं वो एक सांथ जो हैं वो खतम हो तो आप कितने खतम हुए हैं यह तो क्याना बहुत मुश्किल है लेकिन बहुत सारे हुए हैं इसमें कोई शक नहीं है इस सवाल मैं पूछना चाहता हूं कि पिछली बार भी अर्विंद्र केजरिवाल जी बड़े ट्रोल हुए थे और यह कहिना का सवाल आपका उसी केटे अच्छमताओं पे कोई शक नहीं कर रहा किसी प्रकार की कोई गुंजाज नहीं है कि उन पर किसी प्रकार का शक किया जाए क्योंकि हमारी वही सेना है जिसने जनरल मानिक्षा के समय में पाकिस्तान की पूरी आर्मी को हात खड़ करके और कप्रा लहरा के लिए मजबूर कर यह वही सेना है जिसने पाकिस्तान के दो तुकड़े कर दी दे सवाल वो नहीं है सवाल यह है कि अपने हाद से अपनी ठटपाई जा रही है और संख्या को लेकर जो विराद विरोदा भास चल रहे हैं उसमें सवाल उठा है श्रीवास्तो जी आप संख्या को आप बार बार संख्या को इंगित कर रहे हैं आपको यह पता होना चाहिए कि वो उग्रवादियों का आतंक वादियों का ट्रेनिंग केम्प है केम्प कौन सा होता है केम्प की परिवासा आपको भली भाती याद होगी क्योंकि आप वरिष् प्रशिख्षित किया जाता है जिसमें 50 से अधिक प्रशिख्षक जो रहते हुआ मोजूद रहते हैं उसमें एक रिपोर्ट यह भी आए यह जाना हमले करने के बाद जो आतंगवादी थे वह बाल कोट में जाके उन्होंने वहाँ पर पार्टी भी की थी एक रात पहले और उ सेंशमता हों कि यहां पर तारीफ करने चाहिए अनिल जी लगातार कह रहे हैं और इसको अपने पीट नहीं थपता पाने चाहिए लेकिन आर्टिकल 35 ए और धारा 370 यह दो ऐसे विशह हैं जहां पर भारती सेना के किसी भी विंका को रोल नहीं है यहां पर तो आपको अपन पर परिस्तिती अलग होती है भारती जनता पार्टी जब इस पर रहते हैं तब समय और परिस्तिती आप तक्काल खत्म करें पैती से और दाना तो जी यह जो पैतीस ए वाला जो है आर्टिकल पैतीस ए निश्चित रूप से नियाईले में विचारा दीन है इसकी सुनवाई भी चल रही है वह आप जल्दी परिणाम देखेंगे को कि कभी-कभी तो क्या होता है कि सासन की मंसा क्या है आप हमारी मंसा इस परस्ट जान सकते हैं हम इस इन दोनों आर्टिकल के प्रति गंभीर है उसी का परिणाम है कि जल्दी- सब्सक्राइब को बड़ा फैसला लेती है तो क्या देश की जनता आपको नहीं लेगता आपके साथ में खड़ी हुई है बिल्कुल हम जन भावना करते हैं और जिस तरह को पता है के नरेंद्र मोदी जी है तो संबह हो है और निश्चित रूप से आप ये देखेंगे संब्सक्राइब कर दोनों की प्रति मतलब इसको लेकर के सकते हैं एर्वाइस मार्शल से आपको जो आप भी लेगा एर्वाइस मार्शल से टेक्टिकली कुकि कश्मीर is a core issue between इंडिया पाकिस्तान टेक्टिकली 35A और 370 की जो धारा है वो किस तरह से आतंगवाद्यू की शील्ड का काम करती है राश्ट विरोधी और देश-द्रोई की कैसे शील्ड का काम करती है क्योंकि आप टेक्टिकली हमें ज्यादा बता पाएंगे देखिए ऐसा है जहां तक फॉज का सवाल है हम लोग तो वहां पे जाते हैं और जो सरकार हम से कहती है मुझ टैपी कारवई करते हैं कौन सा एक्ट है कौन सा क्या है फॉज को इससे कोई की फरक्त नहीं पड़ता है क्योंकि फॉस तो जो सरकार का हुपम बनती है ठीक है यह आपकी डिप्लोमेटिक वह आपकी में बंदिशे समझ सकता हूं लेकिन सरी एक सवाल लगातार यहां पर उट रहा है कि इंडिया जो है जब इतने तमाम हमारी जो मसल्स पावर से हमारी मि अब हमारे जो पाकिस्तान कोई पूरे देशवासियों को यह जानना है और वह जानते ही है कि हम बहुत बहुत ताकतवार है चाहे आप आर्मी की बात करें, चाहे इंडियन एर फोर्स की बात करें, चाहे इंडियन नेवी की बात करें, हम सक्षम हैं, होसला है हमें, और हम ट्रू भारती हैं, और यही सब वज़स से जो है, हमें कभी ऐसी हमारे माथे पर शिकन भी नहीं आती कि पाकिस्तान ऐसा कर रहा बिल्कुल एरफोस उसके लिए एकडम से तयार है और पुरा देश आपके साथ में पुरा मुल्क जो है इस समय बिल्कुल खड़ा हुआ है और समय का अच्छी बात की बात नहीं कर रहा है और नहीं भी करने चाहिए इस समय कोई डिवीजन की किसी भी तमाम की जो बाते हैं व उस पर कॉशन मार किया रहा है कि आखिर कितने मरें मरें तो उसके तस्वीर आने चाहिए एक सिस्टिन का अगर डिस्ट्रॉइ किया तो उसके प्रूव आने चाहिए यह बड़ा एक गलट ट्रेंड है और कहीं ना कहीं इसमें राजनीती जो है वह चुपी हुई नजर आती है मैं उम्मीद करता हूं कि स्मुद्धे पर कम से कम राजनीती नहीं हो लेकिन फाइनल राउंड में यहां पर जरू लूँगा और एक सवाल आप तीनों ही गैस्ट से यहां पर जरू लूँगा आप से मैं सवाल पुछना चाहूंगा अगला स्टैप इंडिया का होगा लोग हैं उन सबसे मश्वरा करके सरकार जो भी कदम सोच रही है जो कदम उठाएगी बिल्कुल सही होगा मनिश जी यह एक ना चाहतो है भी क्योंकि लगातार जो ही पॉलिटिकल इस तो बनी गया है अलाकि हमेशा से स्टेंड रहता है विपक्ष का भी कि हम साथ में बीजेपी से अपनी लीडर्शिप की जीत बता रही है लगातर इस तरह के स्टेटमेंट तो जरूर आ रहे हैं यह बात सच्चा ही भी है लेकिन आप से सवाल यह पूछना चाहरे है जो कोर इशू है आगे देश को कैसे एक जुट करके आगे चलना है और आपकी पार्टी क आज हिंदुस्तान को इसा नेत्रत्व दिया है जिन्होंने अपने इरादे इस्पष्ट किये और इरादे इस्पष्ट किये कारी योजना भी इस्पष्ट किये उसी का परिणाम है कि आज विश्व में हमारा स्वाभी मान बढ़ा है हमारा सामर्थ दिखाए और इट का अगे बढ़ता जरूर है काफी बयान बजी होती है अपकी बार आर्यप पार इस तरह के तमाम नारे बोले जाते हैं अटल जी के टाइम पे भी बोले गयते हैं कारगिल युद्ध जो है वो पूरा हमने अपनी सॉयल पे लड़ाया सर यह भी सच्चा ही है यहां पर हम उनके प किया है कि जब आतंक की जड़े जहाँ भी होगी तो उस पर कारिवाई करने का हमें हख है उन्होंने उदारी दिया ओसामाबिन लादेन का asteroid यह जदी आतंकवाद कि असके लिए बो कारिवाई हो सकती है तो हम आतंकवाद की जड़ों को नश्ट करने के कारवाई करने के लिए क्यों सक्षम नहीं है हम सक्षम है इट का जवाब पत्थर देंगे आतंकवाद की जर्द जहां भी होगी आतंकी जहां भी चुपे होंगे हम ढूंड निकालेंगे पाताल में भी होंगे तो खोच के हम उनको दफन करेंगे एरवाइस मार्शर शाहब प कर सकते हैं और अगर यह स्थिति क्या आप देख पार इस बर देखिए हमने जैसे मैंने अभी कहा कि कुछ जो भी इस टैप के ऑपरेशन होते हैं उसमें के एक उद्देश होता है तो हमारा उद्देश है आतंकवादियों को खतम करने का अभी उसमें पीयों को की कोई बात सवाल है उसमें हम अभी नहीं जाने चाते क्योंकि वह एक मुद्दा जो है वो सरकारी तौर पर हो सकता है हमारा जो जो एरफोर्स को आदेश दिये गए थे वह आतंकवादियों को नस्च करने का था और वह हमने सरकार की आदेश का पालन कि और आतंकवादी का आपने सुन जब भी जो है यह टेंशन जो है डाउन होगी उम्मिद करते हैं कि भारत जो इस बार कड़ा सबक सिखाएगा लेकिन यह भी आपको नहीं लगता कि दुर्भागी पूर्ने की महभुवा मुप्ती जैसी जो लीडर्स हैं जो हमारे ही एक सूबे की जो है मुख्यमंतिर रह हैं उसके बावजूद भी वह भारत के खिलाफ ही जहर उगलती रहती हैं और कहतीं कि अगर कुछ भी होता है तो हम दूसरे का जंडा उठाने के लिए खड़े हो जाएंगे और दुर्भागी यह भी है कि उनके साथ में कई ऐसी जो ताकते हैं कई ऐसी फॉलिटिकल आउट मामला 370 पर जाता है यह जुत्ती बयान वाजी हो रही है यह वार्निंग की दी जारी है कि हम दूसरे उसका जंडा उठा लेंगे यह सब धारा 370 का अगर हम धारा 370 कोई समात्त कर दें अपने तरब से कानून बना दे से उससे तो असनी से किया जा सकता है खाला कि आज की इसलिए नहीं किया जा सकता कि पहले कश्मीर विदान सवा से मामला पारित होगा फिर लोग सवा राज्य सवा से होगा जब तक पीडीपी के साथ इनका ताल मिल था तब हो सकता है उस वक्त कोई भी देश को भी सोवरेंट कंट्री जो है किसी तरह का फैसल ले सकता है और क् इसी तरह से इसी पंगू बना रहेगा कुछ ऐसे लोगों के जिसके हत्ते में वहाँ पर जो है कश्मीर जो है जा चुका है और वो लोग लगातार देश द्रोही गतिविदी में सनलिपते रहते हैं उम्मिद करते हैं कि भारत सरकार इस और कड़ा कदम उठाएगी और कहते हैं कि इंडिया फर्स्ट नेशन फर्स्ट और उसी रहा पर वो आगे बढ़ेगा और सबसे पहले हमारे देश की जो देश द्रोही हैं उनको कड़ा सबक यहां पर सिखाएगा कि आपने अगर किसी तरह का साथ दिया अब इस तरह की आतंगवादियों पर और हमारे जो सैनि हैं उनकी जान की साथ खिलवार किया तो सबसे पहले आपको आपको इसकी सजा मिलेगी और निशुत तोर पर एक ऐसा मौका है पुरे देश को यहां पर एक खटा होना चाहिए और पाकिस्तान को कम सक्वें इस पर ऐसा माकूल जवाब देना चाहिए कि अगली बार इस तरह